हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आज के इस वीडियो में हम लोग class 10 maths से त्रिकोणमिति से top 10 क्वेश्चन को लिया है, जिसे आगामी बोर्ड एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। और इन सभी प्रश्नों को हम लोग बिल्कुल आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे। और यदि आपको वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी दोस्तों के पास ये वीडियो पहुंच सके। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, निम्नलिखित के मान निकालिए। सवाल है साइन साठ डिग्री इंटू कॉस तीस डिग्री प्लस साइन तीस डिग्री इंटू कॉस साठ डिग्री। ठीक है, आइए इन सवाल को सॉल्व करते हैं। देखिए प्रश्न संख्या एक को सॉल्व करेंगे। सवाल लिख लेते हैं, साइन साठ डिग्री इंटू कॉस तीस डिग्री प्लस साइन तीस डिग्री इंटू कॉस साठ डिग्री। ठीक है, साइन साठ डिग्री का मान कितना होता है? तो इसका मान होता है अंडर रूट तीन बटा में दो, इंटू का मतलब गुना होता है। ठीक है, और जो मान साइन साठ डिग्री का होता है वही मान कॉस तीस डिग्री का भी होता है। ठीक है, तो ये सेम हो जाएगा, प्लस का चिन्ह है तो प्लस का चिन्ह देंगे। साइन तीस डिग्री इसका मान होता है एक बटा में दो, ठीक है, इंटू का मतलब गुना होता है कॉस साठ डिग्री। ठीक है, तो इसका ही मान होता है एक बटा दो। अब इसका काम करेंगे तो पहले गुना का काम होगा, ठीक है, इसके बाद में जोड़ का काम होगा। अब अंडर रूट तीन में अंडर रूट तीन से गुना करेंगे तो कितना होगा, देखिए अंडर रूट तीन में यदि हम गुना करते हैं अंडर रूट तीन से तो तीन तिया क्या होगा, नौ, यानी कि अंडर रूट नौ। ठीक है, जब इसको रूट से बाहर करेंगे तो कितना आएगा, तीन आएगा। ठीक है, तो इसके जगह पर क्या हो जाएगा, तीन, दो दूना चार, प्लस है तो प्लस देंगे। ठीक है, एक एकम एक और दो दूना चार। अब इसका बटा का जोड़ बनाएंगे, चार और चार का लघुत्तम निकालेंगे कितना आएगा, चार आएगा। चार में चार से भाग देंगे तो एक और तीन एकम तीन, प्लस है तो प्लस, चार में चार से भाग देंगे तो एक और एक एकम एक, तीन और एक चार बटा में चार। ठीक है, काटेंगे तो एक बार में कट जाएगा और यही हो जाएगा इसका आंसर। अब आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या दो को देखेंगे। तो प्रश्न संख्या दो है दो टेन तीस डिग्री बटा एक प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री का मान ज्ञात करें। ठीक है, दो टेन तीस डिग्री, प्रश्न संख्या दो है दो टेन तीस डिग्री बटा एक प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री। ठीक है, अब देखिए दो और यहाँ कोई चिन्ह नहीं है, इसका मतलब है कि ये गुना में है। ठीक है, तो दो गुने टेन तीस डिग्री, ठीक है, इसका मान होता है एक बटा अंडर रूट तीन, एक बटा अंडर रूट तीन। और आप लोगों को अगर ये मान याद नहीं है तो हमने इस पर एक वीडियो बनाया है, ठीक है, नीचे मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख लेना। बिल्कुल आसान भाषा में बनाया है, आपको समझ में आ जाएगा और आप सीख भी जाओगे बस थोड़ी देर में। ठीक है, बटा एक प्लस टेन स्क्वायर तीस डिग्री, तो इसको स्क्वायर कर देंगे, एक बटा अंडर रूट तीन का स्क्वायर, काम करेंगे, अभी नहीं कटेगा। ठीक है, दो एकम दो बटा अंडर रूट तीन बटा देखिए एक प्लस एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही होगा और अंडर रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, अंडर रूट तीन का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर से रूट हट जाएगा, क्या बचेगा तीन, तो दो बटा अंडर रूट तीन बटा तीन एकम तीन और एक चार बटा में तीन, ठीक है। तो दो बटा में अंडर रूट तीन, ठीक है, गुना का चिन्ह देंगे और नीचे वाले को ऊपर कर देंगे और ऊपर वाले को नीचे कर देंगे, तीन ऊपर चला जाएगा और चार आ जाएगा नीचे, ठीक है। दो एकम दो, दो दूनी चार, क्या आ जाएगा ऊपर में, ऊपर में आ गया तीन और नीचे हो जाएगा दो अंडर रूट तीन, ठीक है। अब इसका क्या करेंगे, देखिए जब नीचे रूट में रहता है और इस जब हम इसको आगे नहीं बढ़ा सकते हैं तो इसका एक तरीका होता है परिमेयकरण करने का। अब यहाँ हम लोग क्या करेंगे, परिमेयकरण कर देंगे तो अंडर रूट तीन से ऊपर और नीचे दोनों में गुना कर देंगे, तो ये हो जाएगा तीन अंडर रूट तीन और ये हो जाएगा तीन तिया नौ, टूटेगा तो तीन, तीन दूना छः, ठीक है, तीन एकम तीन, तीन दूना छः, ये आ जाएगा अंडर रूट तीन बटा में दो और यही हो जाएगा इसका आंसर। अब आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या तीन को देखेंगे। तो प्रश्न संख्या तीन है साइन अठारह डिग्री बटा कॉस बहत्तर डिग्री का मान ज्ञात करें। साइन अठारह डिग्री और कॉस बहत्तर डिग्री, ठीक है। इस तरीके के सवाल में दोनों पद को बराबर करना होता है, फिर काट देते हैं तो एक आंसर इसका चला आता है, लेकिन बराबर कैसे होगा, देखिए साइन अठारह डिग्री आप ऊपर वाले या नीचे वाले दोनों में से किसी एक को तोड़ सकते हैं, ठीक है। हम नीचे वाले को तोड़ लेते हैं, तो ऊपर वाले को जैसे वैसे लिखेंगे साइन अठारह डिग्री बटा देखिए कॉस इंटू बहत्तर डिग्री को क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, नब्बे डिग्री माइनस अठारह डिग्री। देखिए जितना ऊपर में है उतना ही हम क्या करेंगे, इसमें से घटा देंगे तो क्या आ जाएगा, बहत्तर डिग्री आ जाएगा। तो इसको क्या करेंगे, बहत्तर डिग्री को हम लोग ऐसे करके लिखेंगे नब्बे डिग्री माइनस अठारह डिग्री, ठीक। तो साइन अठारह डिग्री बटा कॉस नब्बे डिग्री इंटू अठारह डिग्री क्या होता है, साइन अठारह डिग्री हो जाएगा। ये हो जाएगा साइन और थीटा की जगह पर क्या है तो अठारह डिग्री है, तो ये हो जाएगा अठारह डिग्री। कैंसिल करेंगे एक बार में, यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। अब आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या चार को देखेंगे। प्रश्न संख्या चार है टेन छब्बीस डिग्री बटा कॉट चौंसठ डिग्री। टेन छब्बीस डिग्री बटा कॉट चौंसठ डिग्री, ठीक है। इसको भी ऐसे ही बनाएंगे जैसे इसको बनाया है हमने। टेन छब्बीस डिग्री बटा कॉट, इसको तोड़ेंगे नब्बे डिग्री माइनस छब्बीस डिग्री कर देंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, चौंसठ डिग्री आ जाएगा। तो टेन छब्बीस डिग्री बटा इसका मान क्या हो जाएगा, अब इसका मान हो जाएगा टेन छब्बीस डिग्री, कैंसिल कर देंगे एक बार में कट जाएगा और यही हो जाएगा इसका आंसर। अब आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या पाँच को देखेंगे। तो प्रश्न संख्या पाँच है, दिखाएं कि टेन अड़तालीस डिग्री इंटू टेन बयालीस डिग्री इंटू टेन तेईस डिग्री इंटू टेन सड़सठ डिग्री। प्रश्न संख्या पाँच है टेन अड़तालीस इंटू टेन बयालीस टेन अड़तालीस डिग्री इंटू टेन बयालीस डिग्री इंटू टेन तेईस डिग्री इंटू टेन सड़सठ डिग्री, टेन तेईस डिग्री इंटू टेन सड़सठ डिग्री बराबर एक दिखाना है, ठीक है। अब देखिए इन दोनों में से किसी एक को तोड़ेंगे, टेन अड़तालीस डिग्री जैसे ऐसे लिख लेते हैं इंटू, इसको क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, टेन इंटू नब्बे डिग्री माइनस अड़तालीस डिग्री, तो क्या हो जाएगा, बयालीस डिग्री हो जाएगा, इंटू टेन तेईस डिग्री इंटू इसको तोड़ेंगे तो ये हो जाएगा टेन नब्बे डिग्री माइनस तेईस डिग्री, तो टेन अड़तालीस डिग्री इंटू देखिए टेन नब्बे डिग्री माइनस अड़तालीस डिग्री, ठीक है। इसका फॉर्मूला होता है कॉट का, ठीक है, कॉट और थीटा की जगह पर क्या है अड़तालीस डिग्री, तो ये हो जाएगा अड़तालीस डिग्री इंटू टेन तेईस डिग्री इंटू टेन नब्बे डिग्री माइनस तेईस डिग्री, ठीक है। इसका फॉर्मूला क्या होगा कॉट और थीटा की जगह पर क्या है तेईस डिग्री, ये हो जाएगा तेईस डिग्री, ठीक है। हमें दिखाना है एक, ठीक है। अब देखिए ये गुना में है, इंटू का मतलब क्या होता है गुना होता है, ठीक है। तो टेन थीटा गुने कॉट थीटा, ठीक है, इसका फॉर्मूला क्या होता है एक, ठीक, गुने इसका भी क्या हो जाएगा एक हो जाएगा, एक गुने एक क्या हो जाएगा एक, और यही हो जाएगा इसका आंसर। अब आगे बढ़ेंगे और प्रश्न संख्या छह को देखेंगे। प्रश्न संख्या छह है, यदि टेन दो ए बराबर कॉट इंटू ए माइनस अठारह डिग्री, जहां दो ए एक न्यून कोण है तो ए का मान ज्ञात करें, ठीक है। प्रश्न संख्या छह है, टेन दो ए बराबर कॉट इंटू ए माइनस अठारह डिग्री, ठीक है। इसको पहले तोड़ेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा कॉट इंटू नब्बे डिग्री माइनस दो ए बराबर कॉट इंटू ए माइनस अठारह डिग्री, ठीक है। अब देखिए कॉट से कॉट कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा नब्बे डिग्री माइनस दो ए, ठीक है, और बराबर के बाद प्लस में ए है तो बराबर से पहले आएगा क्या हो जाएगा माइनस में ए, और माइनस में अठारह डिग्री है बराबर से पहले आएगा तो ये हो जाएगा प्लस में अठारह डिग्री बराबर शून्य, ठीक। अब नब्बे डिग्री और अठारह डिग्री दोनों को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ आठ डिग्री माइनस का दो ए और माइनस का एक ए क्या हो जाएगा माइनस का तीन ए, और माइनस के तीन ए को जब हम बराबर के दूसरी तरफ करेंगे तो क्या हो जाएगा प्लस का तीन ए, ये हो जाएगा तीन ए, ठीक है। इसलिए ए बराबर क्या हो जाएगा एक सौ आठ डिग्री बटा में तीन, कैंसिल करेंगे तो छत्तीस बार में कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और यही हो जाएगा इसका आंसर। प्रश्न संख्या सात को देखते हैं। तो प्रश्न संख्या सात है, सिद्ध करें कि कॉस ए बटा एक प्लस साइन ए प्लस एक प्लस साइन ए बटा कॉस ए बराबर दो सेक ए, ठीक है। यानी कि हमें इसका काम करके क्या लाना है, दो सेक ए लाना है, ठीक है। तो पहले सवाल को लिखेंगे। प्रश्न संख्या सात है, कॉस ए बटा एक प्लस साइन ए प्लस एक प्लस साइन ए बटा कॉस ए, ठीक है। देखिए ये सिंपल है, जब आप इसको देखेंगे तो क्या नजर आ रहा है, बटा का जोड़ है, ठीक है, इतना बटा इतना प्लस इतना बटा इतना, ठीक है, क्या लाना है, दो सेक ए लाना है, ठीक है ना। तो हम लोग क्या करेंगे, इधर बटा का जोड़ बना लेंगे, और बटा का जोड़ बनाने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले नीचे वाले का लघुत्तम निकालते हैं। तो यहाँ दोनों अगर बराबर होता तो दोनों में से कोई एक लघुत्तम हो आता, देखिए यहाँ तो अलग अलग है। अब इसका लघुत्तम कैसे बनेगा, देखिए लघुत्तम नहीं बनेगा तो हम गुना कर देंगे, तो ये हो जाएगा एक plus sine A into cos A, ठीक। अब इसमें क्या करेंगे, नीचे वाले संख्या से भाग देंगे, ठीक है। अब इसमें देखिए इधर ऑफ काट करेंगे हम लोग, एक plus sine A into cos A में भाग देंगे किससे, एक प्लस साइन ए से, ठीक है। अब ये दोनों बराबर है, कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, कॉस ए। कॉस ए का गुना कॉस ए में करेंगे तो क्या हो जाएगा, कॉस स्क्वायर ए, प्लस है तो प्लस देंगे। अब देखिए अगर हम इसमें इससे भाग दें तो ये दोनों बराबर है, कैंसिल हो जाएगा, बचेगा ए, इसका गुना इसमें करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, एक प्लस साइन ए का होल स्क्वायर, ठीक। अब इसका काम करेंगे, कॉस स्क्वायर ए प्लस एक का स्क्वायर क्या होगा, एक ही होगा, लिख लेते हैं A square plus B square कर देते हैं, plus two A B, two A का मान एक और बी का मान क्या है, साइन ए बटा एक plus sine A into cos A. अब देखिए cos square A, cos square A इसको पहले लिख लेते हैं साइन स्क्वायर ए, ठीक है, प्लस एक का स्क्वायर एक प्लस दो एकम दो और साइन ए से गुना करेंगे क्या हो जाएगा, दो साइन ए बटा एक plus sine A into cos A. अब देखिए इसका मान क्या होगा, sine square A plus cos square का मान क्या होता है, एक होता है, इसके जगह पर एक प्लस का एक और प्लस का दो साइन ए बटा एक plus sine A into cos A. एक और एक क्या हो जाएगा, दो, ठीक है, दो प्लस दो साइन ए, दो प्लस दो साइन ए बटा एक plus sine A into cos A, ठीक है। अब यहाँ हम लोग क्या कर सकते हैं, दो कॉमन ले सकते हैं, तब दो दो कॉमन लेंगे, दो एकम दो प्लस इसमें से दो कॉमन ले लेंगे तो क्या बचेगा, साइन ए बटा एक plus sine A into cos A. अब ये दोनों बराबर है, कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा दो बटा कॉस ए, क्या बचेगा दो बटा कॉस ए, ठीक है। अब देखिए अब इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं दो गुने एक, कोई फर्क तो नहीं पड़ने वाला है, है ना। तो दो और एक बटा कॉस ए क्या हो जाएगा सेक ए, और यही हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। या आप ऐसे कह लो लेफ्ट हैंड साइड और इधर हो जाएगा राइट हैंड साइड, ठीक है, दोनों क्या हो जाएगा बराबर बराबर हो जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या आठ को देखते हैं। प्रश्न संख्या आठ है, सिद्ध करें कि अंडर रूट एक प्लस साइन ए बटा एक माइनस कॉस ए बराबर sec A plus tan A, ठीक है। प्रश्न संख्या आठ है, अंडर रूट एक प्लस साइन ए बटा एक माइनस साइन ए बराबर क्या लाना है, तो बराबर में लाना है sec A plus tan A, क्या लाना है sec A plus tan A, ठीक है। तो हम लोग बाएं साइड से आगे बढ़ेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से, ठीक है। एक प्लस साइन ए बटा एक माइनस साइन ए, ठीक। अब देखिए यहाँ अंश और हर लिखेंगे, अंश और हर दोनों में अंडर रूट एक प्लस साइन ए से गुना करने पर, गुना करने पर, ठीक है, इसमें गुना कर देंगे अंडर रूट एक प्लस साइन ए से और नीचे में भी गुना करेंगे एक प्लस साइन ए से अंडर रूट से, ठीक है। तो दोनों में कर देते हैं एक प्लस साइन ए, ठीक। जब गुना होगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा अंडर रूट एक प्लस साइन ए का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर बटा एक माइनस साइन ए और एक प्लस साइन ए, जब इस दोनों का गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा एक माइनस साइन स्क्वायर ए, ठीक। तो एक प्लस साइन ए का क्या हो जाएगा होल स्क्वायर और नीचे क्या हो जाएगा, नीचे हो जाएगा cos square A, cos square A, ठीक। देखिए यहाँ भी स्क्वायर है और यहाँ भी स्क्वायर है, इस दोनों का होल स्क्वायर कर सकते हैं। अंडर रूट एक प्लस साइन ए बटा कॉस ए, इस दोनों का स्क्वायर कर देंगे, स्क्वायर से रूट हटेगा, क्या बचेगा एक प्लस साइन ए बटा कॉस ए। इसको हम लोग क्या करेंगे एक बटा cos A plus sine A बटा कॉस ए कर देंगे, एक बटा cos A plus sine A बटा में क्या हो जाएगा कॉस ए। अब देखिए एक बटा कॉस ए क्या होता है सेक ए होता है, तो यहाँ लिखेंगे sec A plus sine A बटा कॉस ए क्या होता है टेन ए, ठीक है, आर एच एस प्रूव्ड। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या नौ को देखते हैं। प्रश्न संख्या नौ है, सिद्ध करें कि साइन थीटा माइनस दो साइन क्यूब थीटा बटा दो cos cube theta minus cos theta बराबर टेन थीटा। ठीक है, इसको लिख लेते हैं। प्रश्न संख्या नौ में साइन थीटा माइनस दो साइन क्यूब थीटा बटा दो cos cube theta minus cos theta, cos cube theta minus cos theta बराबर क्या, टेन थीटा। ठीक है, इसका काम करके क्या लाना है, टेन थीटा लाना है। अब देखिए इसका साइन थीटा इधर भी है और साइन थीटा इधर भी है, ठीक है, इधर एक है और इधर तीन है, तो हम लोग क्या करेंगे, साइन थीटा कॉमन ले लेंगे। इसमें क्या बचेगा, एक माइनस दो और तीन में से अगर एक हमने कॉमन ले लिया है तो क्या बचेगा, दो, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा बटा, देखिए सेम यहाँ भी कॉमन लेंगे कॉस थीटा, इसमें क्या बचेगा, दो कॉस स्क्वायर थीटा माइनस एक। ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे, देखिए साइन थीटा बटा कॉस थीटा, यहाँ से हमें टेन थीटा प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, इसको क्या करना है, बराबर करके काट देना है। एक माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा जैसे वैसे लिखेंगे, नीचे वाले काम करेंगे, कॉस थीटा इंटू दो कॉमन लेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा को क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, एक minus sine square theta minus एक है तो माइनस एक, साइन थीटा इंटू एक माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा बटा कॉस थीटा, देखिए दो एकम दो माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा, दो साइन स्क्वायर थीटा माइनस एक है तो माइनस एक। अब देखिए दो में से एक माइनस करेंगे क्या बचेगा, एक माइनस दो साइन स्क्वायर थीटा। ठीक है, ये दोनों बराबर हो गया, कैंसिल कर देंगे। अब साइन थीटा बटा कॉस थीटा क्या आ जाएगा, टेन थीटा आ जाएगा। R H S proof, ये लेफ्ट हैंड साइड था, लेफ्ट हैंड साइड। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और प्रश्न संख्या दस को देखते हैं। दोस्तों ये जो प्रश्न संख्या दस है ये काफी लंबा सवाल है, इस सवाल को अच्छे से देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। ठीक है, क्या है, टेन थीटा बटा में एक माइनस कॉट थीटा, क्या है, प्रश्न संख्या दस है, टेन थीटा बटा एक minus cot theta plus cot theta बटा एक माइनस टेन थीटा।
कॉट थीटा बटा एक माइनस टेन थीटा बराबर क्या लाना है, एक plus sec theta into cosec theta, एक plus sec theta into cosec theta, ठीक है, ये चीज लाना है, ठीक है। देखिए इस तरीके के सवाल में सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं कि टेन, कॉट, सेक और कोसेक को साइन और कॉस के पद में चेंज कर लेते हैं, बदल लेते हैं, ठीक है। अभी यहाँ क्या है, टेन थीटा, क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, साइन थीटा बटा में कॉस थीटा, ठीक। अब नीचे वाले को एक माइनस कॉट थीटा है, इसको हम लोग चेंज करेंगे, क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बटा में साइन थीटा, कॉस थीटा बटा में क्या हो जाएगा, साइन थीटा, प्लस है तो प्लस देंगे। अब इसको चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस थीटा बटा में क्या, साइन थीटा बटा एक माइनस ये हो जाएगा साइन थीटा बटा में कॉस थीटा, ठीक है। अब इससे काम करेंगे, चलिए इधर बढ़ा लेते हैं, तो साइन थीटा बटा में क्या हो जाएगा, कॉस थीटा बटा साइन एकम sine theta minus cos theta बटा में क्या हो जाएगा, साइन थीटा, प्लस है तो प्लस देंगे। इसे काम करेंगे, कॉस थीटा बटा में क्या है, साइन थीटा बटा कॉस एकम cos theta minus sine theta बटा में क्या है, कॉस थीटा। अब देखिए साइन थीटा बटा में क्या है, कॉस थीटा, और ये भाग का चिन्ह है ना, इसको क्या करते हैं, गुना में चेंज कर देंगे, नीचे वाले को ऊपर कर देंगे और ऊपर वाले को नीचे कर देंगे, माइनस कॉस थीटा, प्लस है तो प्लस देंगे, फिर यहाँ वैसे ही करेंगे, कॉस थीटा बटा में साइन थीटा गुने नीचे वाला ऊपर चला जाएगा बटा cos theta minus sine theta, ठीक। अब देखिए साइन थीटा में साइन थीटा से गुना करेंगे, ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, ठीक, बटा cos theta into sine theta minus cos theta, plus है तो प्लस देंगे, कॉस थीटा में कॉस थीटा से गुना करेंगे, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा बटा साइन थीटा इंटू, देखिए यहाँ, अब यहाँ समझना है, देखिए cos theta minus sine theta, ठीक है। यहाँ पर आपको समझना ये है, यहाँ है sine theta minus cos theta और यहाँ क्या है cos theta minus sine theta, यहाँ साइन पहले है और यहाँ बाद में है, ठीक है। देखिए इसको cos theta minus sine theta, इस दोनों को बराबर करेंगे तो माइनस साइन थीटा पहले हो जाएगा और प्लस में हो जाएगा कॉस थीटा, अब माइनस को कॉमन लेंगे तो ये क्या हो जाएगा, साइन थीटा और चिन्ह बदल जाएगा माइनस कॉस थीटा। जब माइनस कॉमन लेते हैं तो अंदर का साइन चेंज हो जाता है, ठीक है। अब ये दोनों बराबर हो गया अंदर में, ठीक है ना, लेकिन हमने कॉमन क्या लिया है, माइनस कॉमन लिया है। जब माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस इस सभी के लिए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, चिन्ह माइनस हो जाएगा जब हम चेंज करेंगे तो। तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा बट्टा में cos theta into sine theta minus cos theta. अब माइनस का चिन्ह देंगे, कॉस स्क्वायर थीटा बट्टा में हो जाएगा sine theta into sine theta minus cos theta, ठीक। अब ये दोनों बराबर बराबर हो गया है, ए वाला और ए वाला, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ बटा का घटाव बनाएंगे। बटा का घटाव बनाने के लिए क्या करते हैं, सबसे पहले लघुत्तम निकालते हैं, ठीक है। अब देखिए लघुत्तम में ये दोनों अलग अलग है तो इस दोनों को पहले लिखेंगे इंटू साइन थीटा और दोनों में से किसी एक को लिख लेंगे sine theta minus cos theta, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करेंगे, नीचे वाले से भाग देंगे तो ये दोनों बराबर है, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा और कॉस थीटा से कॉस थीटा भी कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, साइन थीटा। जब साइन स्क्वायर थीटा में जब हम साइन थीटा से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा साइन क्यूब थीटा, ठीक है। माइनस है तो माइनस, इधर देखिए ये दोनों बराबर है, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा, साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल हो जाएगा, बचेगा कॉस थीटा। कॉस थीटा में क्या करेंगे, कॉस स्क्वायर थीटा से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा कॉस क्यूब थीटा। अब यहाँ A cube minus B cube का फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। A cube minus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका फॉर्मूला होता है A minus B into A square plus B square plus A B. तो ए हो जाएगा, देखिए ए यानी sine theta minus cos theta into A square यानी sine square theta plus cos square theta plus A B यानी कि sine theta into cos theta बट्टा, ठीक है, ये दोनों बराबर है, इससे दोनों कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब इसके जगह पर क्या हम एक लिख सकते हैं, तो ये हो जाएगा एक plus sine theta into cos theta बटा में cos theta into sine theta. इसको क्या हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, एक बटा में cos theta into sine theta plus sine theta into cos theta बटा में cos theta into sine theta. लिखेंगे इसको एक बटा में cos theta into sine theta, plus है तो प्लस का चिन्ह देंगे और ये हो जाएगा sine theta into cos theta बटा cos theta into sine theta, ठीक है। देखिए यहाँ ये पहले है, कोई दिक्कत नहीं है, गुना में है तो अब इससे क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कितने बार में, एक बार में। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, देखिए क्या है, एक बटा में cos theta into sine theta है ना, इसको लिखेंगे एक बटा में कॉस थीटा इंटू एक बटा साइन थीटा प्लस एक, ठीक। अब यहाँ एक बटा में कॉस थीटा है, ठीक है, तो इसका फॉर्मूला होता है सेक थीटा, एक बटा में कॉस थीटा मतलब सेक थीटा इंटू एक बटा में साइन थीटा, इसका फॉर्मूला होता है कोसेक थीटा प्लस एक, ठीक है। अब देखिए इस एक को हम लोग क्या करेंगे, पहले कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि प्लस मेरा अगर रहता है तो हम पहले कर सकते हैं, जैसा कि हमारे यहाँ जो चीज़ प्रूफ करना है, ठीक है। तो यहाँ क्या करेंगे, एक को पहले कर लेंगे plus sec theta into cosec theta, ठीक है, ये हो जाएगा आर एच एस, ठीक, प्रूव्ड, और ये हो जाएगा इधर लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। अगर किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, और इससे पहले का वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो Unlock Study के प्लेलिस्ट में या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर इससे पहले का सारा वीडियो देख सकते हैं। फिर मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।